ये कहानी एक बड़े से घर से शुरू होती है जिसमें एक औरत एक आदमी के गले से खून पी रही थी। आदमी बिल्कुल स्टैचू बनकर खड़ा था क्योंकि इस आदमी को अभी अभी फ्रीजर से निकाला गया था, जिस कारण उसका पूरा शरीर जम चुका था। इसका खून पीने वाली औरत एक वैम्पायर थी और जब खून पीकर उसका पेट भर जाता है तो उसे उसके पति का फोन आता है। औरत फोन पर अपने पति से कहती है, तुम्हें अब घर आ जाना चाहिए, जहाँ मेरा अकेले में मन नहीं लग रहा। आज जब मैं खून पी रही थी तो तुम्हें बहुत याद कर रही थी। अपने पति से फोन पर बात करने के बाद वो वक्त गुजारने के लिए पियानो बजाने लगती है और अचानक तभी उसका पेट दर्द करने लग जाता है। देखते ही देखते उसके पेट में इतना दर्द होने लगता है कि वो जमीन पर गिरकर तड़पने लगती है। दरअसल ये औरत एक एक्ट्रेस थी और वो इस समय एक फिल्म की शूटिंग कर रही थी। इस फिल्म के डायरेक्टर का नाम जैन था और उसकी बनाई हुई हर फिल्म सुपरहिट जाती थी। आज की तारीख में बड़े से बड़ा एक्टर भी जैन के साथ काम करना चाहता था क्योंकि जैन का नाम ही फिल्म को सफल बना देता था। कहते हैं कि सफलता कभी भी अकेले नहीं आती, ये अपने साथ साथ और भी बहुत चीजें लेकर आती है। ऐसा ही कुछ जैन के साथ हुआ था। वो जब से सफल हुआ था तब से दौलत, शोहरत सब उसे बिना मांगे मिल गया था। जैन पूरा दिन अपने स्टूडियो में काम करता था और फिर वो रात को घर चला जाता था। कुछ देर बाद जैन अपने घर के गैराज में गाड़ी रोकता है और फिर वो दाखिल होता है अपने आलीशान घर में। जैन ने अपने घर के हॉल को बिल्कुल स्टूडियो जैसा बना रखा था ताकि जरूरत पड़ने पर यहाँ शूटिंग हो सके। वैसे आपको बता दें कि जैन शादीशुदा था और इस समय उसकी बीवी कहीं बाहर गई हुई थी। अब जैन जैसे ही बाथरूम की तरफ जाता है तभी पूरे घर की लाइट चली जाती है। इस तरह से अचानक लाइट जाने के कारण जैन काफी हैरान था क्योंकि पहले इस तरह लाइट कभी नहीं गई थी। अब जैन लाइटर की मदद से आगे बढ़ ही रहा था कि तभी एक आदमी उस पर गैस छोड़ता है और जैन बेहोश हो जाता है। कुछ देर बाद जैन धीरे धीरे अपनी आंखें खोलता है और तभी उसकी नजर अपनी बीवी ली पर पड़ती है। ली को पतली पतली वायर से पियानो के साथ बांधा हुआ था और उसके मुंह को भी एक कपड़े से बंद किया हुआ था। अब जैन की नजर एक आदमी पर पड़ती है और यकीनन ये वही आदमी था जिसने ली को पियानो के साथ बांधा था। अब वो ली की उंगलियों पर लोशन लगाता है ताकि उसकी उंगलियां पियानो पर ही जुड़ी रहें। इसी बीच जैन उससे कहता है कि मेरे बेडरूम में बहुत पैसा पड़ा है, लेकिन वो आदमी उसकी बात को अनसुनी कर देता है और तभी जैन की नजर छत पर पड़ती है। दरअसल इस आदमी ने जिस तरह जैन और ली को बंदी बनाया था उसे देखकर जैन समझ गया था कि इस आदमी को घर के कोने कोने की खबर है। इस आदमी ने जैन और ली को बंदी बनाने के लिए उसी सामान का इस्तेमाल किया था जो घर में पड़ा था और शूटिंग के समय इस्तेमाल होता था। अब जैन उस आदमी से पूछता है, कौन हो तुम? ये सुनकर वो आदमी अलग अलग कपड़े पहनकर उसे याद करवाने की कोशिश करता है कि मैं तुम्हारी कई फिल्मों में छोटे छोटे रोल कर चुका हूँ। उसकी काफी कोशिशों के बाद भी जैन उसे पहचान नहीं पाता और तभी वो आदमी गुस्से में आकर ली की एक उंगली काट देता है। ली की चीखें सुनकर जैन को बहुत गुस्सा आता है और वो गुस्से में आकर आदमी की तरफ दौड़ता है, मगर वो उसे पकड़ नहीं पाता और पीछे खींचा चला जाता है। अब आदमी कहता है, मैंने तुम्हारी कमर जिस कपड़े से बांधी है उसे तो तुम जानते ही होगे। ये कपड़ा बहुत लचीला और मजबूत है, तुम इस हॉल में सिर्फ वहीं तक जा सकते हो जहाँ तक मैं चाहता हूँ। इसके बाद वो जैन से कहता है, मेरा नाम स्टीव है और मैंने तुम्हारी कई फिल्मों में छोटे छोटे रोल किए हैं। हालांकि मेरा रोल छोटा होता था लेकिन फिर भी मैं पूरी मेहनत करता था। उसकी बात सुनकर जैन को सब याद आ जाता है और वो स्टीव को पहचान लेता है। अब स्टीव जैन से कहता है, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा और तुम्हारी बीवी को भी छोड़ दूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है, अगर तुम किसी और को मार सकते हो तो मैं तुम दोनों को आजाद कर यहाँ से चला जाऊंगा। ये सुनकर जैन सोच में पड़ जाता है और फिर कहता है, मुझे तुम्हारी शर्त मंजूर है, लेकिन मुझे ये बताओ कि तुम ये सब कर क्यों रहे हो। अचानक तभी सोफे पर पड़े कपड़ों में हलचल होती है, जैसे कि किसी को होश आ रहा हो। अब स्टीव लाइटिंग इफेक्ट ऑन करता है और उनके नीचे जैन धीरे धीरे सोफे की तरफ बढ़ता है। वो मुश्किल से सोफे तक पहुंच पाता है और जैसे ही कपड़ा हटाता है तो लचीला कपड़ा उसे पीछे खींच लेता है। अब स्टीव कहता है, तुम इस लड़की को नहीं जानते और ना ही मैं इसे जानता हूँ, मुझे ये रास्ते में मिली थी और मैं इसे बेहोश कर यहाँ ले आया। अब मैं तुम्हें 5 मिनट देता हूँ, अगर 5 मिनट के अंदर अंदर तुमने लड़की को नहीं मारा तो मैं ली की एक उंगली काट दूंगा। जैन उसकी हर बात को ध्यान से सुन रहा था और स्टीव फिर कहता है, जब तक ये लड़की जिंदा रहेगी तब तक मैं हर 5 मिनट के बाद ली की एक एक उंगली काटता जाऊंगा। एक बात याद रखना जैन, सारी उंगलियां काटने के बाद मैं ली का गला भी काट सकता हूँ। इतना कहकर वो टाइम शुरू कर देता है, लेकिन जैन के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो किसी बेकसूर लड़की का गला अपने हाथों से दबा सके। अब जैसे ही 5 मिनट होते हैं तो स्टीव ली की एक उंगली काट देता है जिसमें वेडिंग रिंग थी और रिंग नीचे गिर जाती है। थक हार कर जैन स्टीव को समझाने लगता है कि तुम ये सही नहीं कर रहे, लेकिन स्टीव उसकी बात की तरफ जरा भी ध्यान नहीं देता और समय गुजारने के लिए गाने चालू कर देता है। अब स्टीव पूरी मस्ती में नाच गा रहा था जबकि बाकी लोग उसे हैरानी से देख रहे थे। अब जैसे ही 5 मिनट होने वाले थे तभी जैन एक बार फिर से लड़की को मारने की कोशिश करता है, लेकिन सफल नहीं हो पाता। थक हार कर वो स्टीव से कहता है, मैं मानता हूँ कि मेरा कई लड़कियों से अफेयर है और तुम उन्हीं में से किसी एक के प्रेमी हो ताकि मुझसे बदला ले सको। ये सुनकर स्टीव कहता है, ऐसी कोई बात नहीं और ना ही मैं ये सब किसी लड़की के लिए कर रहा हूँ। तभी 5 मिनट हो जाते हैं और स्टीव फिर से ली की एक उंगली काट देता है। अब जैन स्टीव से कहता है, अगर तुम ली को मार दोगे तो मुझे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, मेरी बीवी मुझसे ज्यादा मेरे पैसों से प्यार करती है और जिस दिन मेरे पैसे खत्म हो जाएंगे ये मुझे छोड़कर चली जाएगी। इस पर स्टीव कहता है, बिल्कुल सही, तुम्हारी बीवी बेवफा है और इसका भी किसी से अफेयर चल रहा है। स्टीव की बात सुनकर जैन बुत बन जाता है क्योंकि उसे ली के अफेयर की खबर पहले से ही पता थी। अब जैसे ही 5 मिनट होते हैं तो स्टीव ली की एक और उंगली काटने लग जाता है। इस बार वो ली की उंगली एक ब्लेड से काट रहा था ताकि उसे ज्यादा से ज्यादा दर्द हो।
इसके बाद वो सभी कटी हुई उंगलियों को ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड करता है, जिसे देखकर जैन गुस्से में आकर जोर जोर से चिल्लाता है। अब स्टीव ली के पास आकर उसके मुंह से कपड़ा हटा देता है और तभी ली चिल्लाती है, मार डालो लड़की को, तुम्हें इसे मारना ही होगा जैन। ली की बात सुनकर स्टीव जैन से कहता है, तुम्हें इसकी बातों में नहीं आना चाहिए, तुम्हारी एक तरफ एक बेकसूर लड़की है और दूसरी तरफ एक बेवफा बीवी। इसी के साथ 5 मिनट खत्म हो जाते हैं और स्टीव ली की एक और उंगली काट देता है। अब आखिर में जैन लड़की को मारकर ली को बचाने का फैसला करता है, लेकिन पता नहीं क्यों इसी दौरान स्टीव की आंखों से आंसू निकल आते हैं। अब जैन लड़की के पास पहुंचकर उसका गला दबा रहा था और अचानक तभी लड़की के सिर से विग उतरकर नीचे गिर जाती है। जैन जिसे लड़की समझ रहा था वो तो एक लड़का निकला। ये नई पहेली देखकर जैन इतना डर जाता है कि वो तभी पीछे हट जाता है। अब स्टीव आगे बढ़कर लड़के की सांसें चेक करता है और उसे जिंदा देखकर वो जैन से कहता है, अब मैं तुम्हें सिर्फ 1 मिनट देता हूँ ताकि तुम लड़के को मार सको। इतना कहकर वो ली के पास चला जाता है ताकि अगर जैन ने लड़के को नहीं मारा तो वो ली को मार सके। इसी बीच जैन उसके पास आकर उसे रोकने की काफी कोशिश करता है, लेकिन इस बार भी लचीला कपड़ा उसे जोर से पीछे खींच लेता है। इस बार वो इतनी जोर से लकड़ी की दीवार से टकराता है कि वो टूटकर नीचे गिर जाती है। अब जैन के पास थोड़ा बहुत समय था और जल्दी जल्दी सोचने के बाद वो एक बार फिर से लड़के को मारने की कोशिश करने लग जाता है। अब जैसे जैसे वक्त बीत रहा था स्टीव वैसे वैसे ली की तरफ बढ़ रहा था। अचानक इसी बीच वो ली की रिंग पर फिसलकर गिर जाता है और गिरकर वायर्स में फंस जाता है। इससे पहले कि वो इन वायर से निकल पाता तभी ली उसके गले पर जोर से काटती है। जैन और लड़का इस नजारे को चुपचाप देख रहे थे और कुछ ही पलों बाद ली स्टीव को छोड़ देती है। स्टीव का इतना खून बह चुका था कि उसकी मौत हो जाती है। उसकी मौत के बाद लड़का कहता है, मैं अपने पिता की मौत का बदला जरूर लूंगा। जी हाँ दोस्तों, ये लड़का स्टीव का ही बेटा था। जब जैन उसे मारने की कोशिश कर रहा था तब स्टीव की आंखों में इसी वजह से आंसू आ गए थे। आखिर में जैन ली के पास जाकर कहता है, मेरा किसी से अफेयर नहीं था, मैं तो सिर्फ स्टीव को बातों में लगा रहा था ताकि मुझे सोचने का समय मिल सके, मगर मुझे ये काफी समय से पता था कि तुम्हारा अफेयर है और इसके लिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं कर सकता। इतना कहकर वो उसका गला दबाकर उसे मार देता है। दरअसल आज घर में ऐसे हालात बन चुके थे जिनके कारण शांत रहने वाला जैन भी हिंसक हो जाता है। अब बात करते हैं कि स्टीव ने ये सब क्यों किया था। दरअसल जैन एक नेक दिल डायरेक्टर था और उसने कई लोगों की मदद कर उनका करियर बनाया था। स्टीव को उम्मीद थी कि जैन उसकी भी मदद करेगा, लेकिन जैन उसे नजरअंदाज कर देता है। बस जैन की यही बात स्टीव को अच्छी नहीं लगती और वो उससे बदला लेने का फैसला करता है। वैसे भी स्टीव एक साइको था जिसने इस खूनी खेल में अपने बेटे की जिंदगी दांव पर लगा दी थी। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।